तिरहुत और दर्भंगा प्रमंडल में जब्त शुराव सहीत अन्य मादक पदार्थों की सेंपल की जाचब मुझफरपूर में ही होगी इसे अधिकारियों को पटना स्थित उत्पाद प्रयोग साला में जाने से राहत मिलेगी मद्द निश्वेद उत्पाद वम निबंधन विभाग ने सूबे के तिन जिलों में लैब उत्पाद प्रयोग साला खुलने की सुईकर्ति दे दी है इन जिलों में मुझफरपूर, पूर्णिया और भागलपूर शामिल है मुझफरपूर में छाता चौक स्थित, कमांडिंग भवन में प्रयोग साला खुलने वाली है सितंबर से यहां पर जाच भी शुरू हो जाएगी बता दें कि इसको लेकर संयुक्त आयुक्त मद निश्वेद ने तीनों जिले के उतपाद अधिक्षक को पत्र भी लिखा है बताया है कि सैंपलों की अधिक्ता को देखते हुए इन तीनों जिलों में एक एक ब्रांच लैब उतपाद प्रयोग साला के लिए एक उतपाद रसायन, परिक्षक और एक लैब टेकनिशन, एक लैब असिस्टेंट, दो MTS और दो डाटा एंट्री ओपरेटर कारेरत रहेंगे प्रयोग साला में CCTV भी लगेगा जिससे कि उसकी मॉनिटरिंग की जा सकेगी बिभाग की अनुसार प्रतेक उतपाद प्रयोग साला में उपकरन खरीदने के लिए बिभाग ने 16.55 लाख रुपे की सुईकरती दी है प्रयोग साला में आए सेंपलों की जाँच के बाद प्रदर्श को उतपाद रसायन परिक्षक की उपस्थिती में विनिष्ट कर दिया जाएगा सेंपलों का दुरुपयोग किसे भी परस्थिती में सुईकरा नहीं जाएगा इन जिलों में प्रयोग साला खुलने पर विभाग की कर्मियों का समय भी बच पाएगा समय पर सैंपलों की रिपोर्ट मलने से केस को मजबूती मिलेगी अभी आईयो को जब्त शुराब सहित अन्य मादक पदार्थों के जांच के लिए पटना जाना पड़ता है मुजबफरपूर में हर महीने करीब 500 सैंपल जांच के लिए भेजे जाते हैं इनमें कई की रिपोर्ट समय पर नहीं मल पाती बता रहे हैं कि अब तक राजधानी पटना के कुम्राड में पूरे राजजी के सैंपल की जांच होती थी सैंपल की अधिक्ता को देखते हुए मद्य निश्यद विभाग ने यह बरा फैसला लिया है एक बार फिर से बता रहे हैं कि तिरहुत और दर्भंगा प्रमंडल में जब्त शुराब सहित अन्य मादक पदार्थों के सैंपल की जांच अब मुझफर पूर में ही होगी इससे अधिकारियों को पटना इस्थित उतपाद प्रयोग शाला में जाने से राहत मिल जाएगी मद्य निश्यद उतपाद अबम निबंधन बिभाग ने सुबे के तीन जिलों में लैब उतपाद प्रयोग शाला खोनले की सुईकर्ति दी है इस जिलों में मुझफर पूर्णिया और भागलपूर शामिल है मुझफर पूर में चाता चौक स्थित कमांडिंग भवन में प्रयोग साला खोनले वाली है सितंबर से यहाँ पर जाच भी शुरू की जाएगी इसको लेकर संयुक्त आयुक्त मद्य निश्यत ने तीनों जिले के उतपाद अधिक्षक को पत्र भी लिखा है और बताया है कि सैंपलों की अधिक्ता को देखते हुए इन तीनों जिलों में एक एक ब्रांच लैब उतपाद प्रयोग शाला खोला जाना है प्रते उतपाद प्रयोग शाला के लिए एक उतपाद रसायन परिक्षक, एक लैब टेक्निशन, एक लैब असिस्टेंट, दो MTS, दो डाटा एंट्रे ओपरेटर और साथ ही और भी अन्ने लोग कारे रथ होंगे प्रयोग साला में CCTV भी लगेगा जिससे की उसकी मॉनिटरिंग भी की जा सकेगी बिभाग के अनुसार प्रते उतपाद प्रयोग शाला में उपकरन खरीदने के लिए बिभाग ने 16.05 लाख रुपे की सुईकर्ति दी है प्रयोग साला में आये सेंपलों की जाज के बाद प्रदर्श को उतपाद रसायन परिक्षक की उपस्थिती में विनिष्ट कर दिया जाएगा और सेंपलों का दुरुपयोग भी किसी भी परस्थिती में सुईकार नहीं किया जाएगा